हाय फ्रेंड्स, मैं दीप्ति आपका फिर से स्वागत करती हूँ Cooking Insider में। तो आज मैं लेके आ गई हूँ most awaited recipe kimchi salad. तो kimchi salad बनाने के लिए हमें लेनी है चाइनीज़ कैबेज। अगर आपको चाइनीज़ कैबेज नहीं मिले तो आप नॉर्मल इंडियन कैबेज ले सकते हैं, किसी भी कैबेज से ये बन जाएगी। इसको हमें क्या करना है, सेल्ट लगा के रखना है आधे घंटे के लिए। लगभग आधे घंटे के लिए हमें इसे नमक लगा के रखना है। अच्छे से धो लीजिए, उसके बाद इसमें नमक लगा लीजिए। नमक लगाने के बाद इसे आराम करने दीजिए आधे घंटे के लिए। आधे घंटे के बाद क्या करना है, दोबारा से नमक लगाना है। दोबारा से नमक लगा के फिर छोड़ना है इसे आधे घंटे के लिए। लगभग ऐसे ही हमें इसे चार बार दोहराना है। जी हाँ, यानी कि लगभग इसे टू आवर्स के लिए, पूरे दो घंटे के लिए हमें नमक लगा के छोड़ना है, ताकि ये अच्छे से नमक से गल जाए और ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। और फिर मिलते हैं दो घंटे के बाद। तो दो घंटे हो गए, चार बार नमक लगा के हमने इसे छोड़ दिया था। अब देखिए इसके अंदर सारा का सारा जो पानी है इस कैबेज का वो निकल चुका है। इसे क्या करना है, हमें इसको थ्रो करना है, इसको निकाल देना है। निकालने के बाद इस कैबेज को हमें अच्छे से धोना है पानी से। नॉर्मल पीने के पानी से आप इसे धो लीजिए। इसका जो नमक है वो हमें अच्छे से निकाल लेना है, क्योंकि अगर इसमें ज़्यादा नमक रह गया तो बहुत ज़्यादा सैल्टी हो जाएगी। इसलिए हमें क्या करना है, इसे बार बार दो से तीन बार अच्छे से बिल्कुल वॉश कर देना है, सारा नमक हमें इसका निकाल देना है। तो एक बार मैंने इसे धो लिया है, अच्छे से स्क्वीज करके मैं इसका सारा पानी निकाल रही हूँ। सेकंड टाइम हम इसे दोबारा से धोएंगे हम। तो अब दोबारा से मैं पानी इसमें ऐड कर रही हूँ और अच्छे से इसे धो लेती हूँ। ऐसे ही आपको प्रोसेस अपनाना पड़ेगा, because अगर आपने हल्का सा भी इसमें नमक ज़्यादा छोड़ दिया तो आपका जो kimchi salad है वो बहुत ही ज़्यादा सैल्टी हो जाएगा। तो हम इसे अच्छे से धो लेते हैं और उसके बाद बनाते हैं kimchi salad. तो हमने अच्छे से कैबेज को धो लिया है और ये बिल्कुल ड्राई हो चुकी है, पानी इसका सारा निकल चुका है। इसे बॉल को हम साइड में रख देते हैं। अब हम बनाते हैं kimchi के अंदर डालने वाला मसाला। तो हम एक छोटा सा बाउल लेंगे। अब इसके अंदर हमें ऐड करना है अदरक और लहसुन का पेस्ट, यानी कि ginger garlic paste one tablespoon. Full tablespoon आप घर पर भी बना सकते हैं, अदरवाइज़ अगर आप बाज़ार का लेना चाहें तो वो भी ले सकते हैं।
अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं आधी चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधी ही चम्मच इसमें हम ऐड करेंगे सफ़ेद मिर्च का पाउडर। सफ़ेद मिर्च यानी दखनी मिर्च का पाउडर हम इसमें ऐड करेंगे आधी चम्मच। दोनों आधे आधे चम्मच हम इसमें ऐड करने हैं। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ full amount of one tablespoon vinegar. Yes, उसके बाद हम इसमें एक चम्मच ही सोया सॉस ऐड कर रहे हैं। अब हम डालेंगे इसमें नमक स्वाद के अनुसार, क्योंकि हमने कैबेज में से सारा नमक निकाल दिया है, अब उसमें कुछ नमक नहीं बचा। हमने इसमें डाला है हाफ टेबल स्पून नमक। अब आएगा जी सबसे मेन इंग्रेडिएंट, लाल मिर्च। देगी लाल मिर्च मैं इसमें यूज़ करने वाली हूँ। देगी लाल मिर्च चार चम्मच, बड़े चम्मच। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप पाँच या छः चम्मच भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं अभी इसमें सिर्फ डाल रही हूँ चार बड़े चम्मच देगी लाल मिर्च। कुटी लाल मिर्च डालेंगे तो और तीखा हो जाएगा। अभी मैं देगी डाल रही हूँ जिसमें रंग भी अच्छा आएगा और स्वाद भी। तो उसके बाद हम इसमें ऐड कर रहे हैं वन टेबलस्पून ऑलिव ऑयल। ये हम बना रहे हैं इंडियन वे में। अगर आप इसी को चाइनीज़ वे में बनाना चाहें तो एक ऑस्ट्रिच सॉस आती है, आप वो भी इसमें डाल सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे अब हम साइड में रख देते हैं। अब हम लेते हैं जो कैबेज हमने साइड में रखी थी, इसको हमें कट करना है स्क्वायर पीसेस में। स्क्वायर पीसेस में कट करके इसे बाउल में ऐड कर लीजिए इस तरीके से। अगर आप इसे और छोटे पीसेस में कट करना चाहते हैं तो वो आपके अकॉर्डिंगली आप कर सकते हैं, लेकिन मोटे-मोटे पीसेस काफ़ी अच्छे स्वादिष्ट लगेंगे। अब हम इसको बॉल में ऐड कर लेते हैं। इसके बाद हम इसके अंदर ऐड करने वाले हैं, इसमें हम ऐड करेंगे ये इंग्रेडिएंट्स, जिसमें मैंने लिया है वाइट अनियन। वाइट अनियन को छोटे-छोटे कट कर लिया है, साथ में salad पत्ता मैं ऐड कर रही हूँ। और यहाँ पे मैंने दो मूली ले ली हैं, उन्हें मैंने कट कर लिया है। कटिंग आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। इन सबको हमें सेम बॉल के अंदर ऐड कर लेना है। बहुत ही सिंपल recipe है, आप इसे ज़रूर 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 ट्राई करना और मुझे बताना कमेंट्स में कि कैसी लगी। सही बताऊँ, किसी भी salad किसी भी खाने के साथ ये आप सर्व करना, खुद खाना, इंजॉय करना, बहुत टेस्टी बनती है। और ये आप टू मंथ्स तक यूज़ कर सकते हैं। एक बार बनाओ और दो महीने तक खाओ, फ्रिज में स्टोर करिए और इन्जॉय कीजिए। इसको अच्छे से अभी हम मिक्स कर रहे हैं।
और अब जो हमने सॉस बनाई है उसको हमें इसमें ऐड करना है। एक बात का ध्यान रखें, हाथ बिल्कुल यूज़ मत करना क्योंकि हाथ पे मिर्ची लगेगी, बहुत जलन करेगा। तो आपको इसके अंदर स्पून से ही मिक्स करना है, अदरवाइज़ आप कोई ग्लव्स यूज़ कर लीजिए। इसको अच्छे से मिक्स करना है ताकि ये सब में कोट हो जाए। तो सारी सॉस हमने ऐड कर ली है। उसके बाद जी हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। किसी भी स्पून की सहायता से आप इसे अच्छे से ऊपर से नीचे तक पूरा घुमा घुमा के अच्छे से कोट कर लो जी। उसके बाद आपको एक बॉक्स लेना है, चाहे वो प्लास्टिक कंटेनर हो चाहे वो ग्लास कंटेनर हो, कोई भी एक बॉक्स आप ले लीजिए, एयर टाइट कंटेनर ले लीजिए, साफ़ कर लीजिए, धो के सुखा लीजिए धूप में और उसके बाद उसको kimchi भर के फ्रिज में स्टोर कर दीजिए। और जब आपका मन करे खाने का, निकाला और खा लिया। ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी recipe है। तो kimchi salad बन के रेडी है। आप चाहें तो इसको अभी भी टेस्ट कर सकते हैं, खा सकते हैं। अभी मैं इसको कंटेनर के अंदर स्टोर करके रख रही हूँ। बाकी टू डेज़ में तो ये ऑसम बनने वाली है। अभी तो इसे हम स्टोर कर लेते हैं और आप भी बना लीजिए जल्दी से और फ्रिज में स्टोर कर दीजिए। और मिलते हैं न्यू रेसिपीज़ के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी ज़रूर जल्दी से फटाफट से सब्सक्राइब कर लो और recipe को ज़रूर से ट्राई कर लो और साथ ही साथ शेयर कर दो, कमेंट्स कर दो और क्या कर दो, बस यार लाइक कर दो और मुझे सपोर्ट कर लो। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियोस और न्यू न्यू रेसिपीज़ के साथ अपने इस चैनल में, जिसका नाम है Cooking Insider. तो न्यू इजी रेसिपीज़ मेरे साथ जुड़े रहिए Cooking Insider में। मिलते हैं, बाय बाय।